आदर्णिय दर्शक बिन पुर्शत्म मास महात्मय को प्रवचन श्रिंख लामा यहारू सब माहार्दिक स्वागत एबं अभिवादन। यह जो हमेले अद्धय 14 को विशेवस्तु प्रस्तुत गरेका थियों। जा संतान नवयरत चिंतीर सुदेव ब्रामन ले भगवान को तवस्य गरेका विशेवस्तु विवेचन पहेका थियों। आजा अद्धय 15 को विशेवस्तु विवेचन गरने शों। आउनु शेरों तेसपसी सुदेव ब्रामन को अबस्ता कस्तो बहे। नवयमी शालने छेत्रमा सुतनामा पवराणिक रिशियर को सवाले संबोधन गरदे भण्नों। भगबान विश्नुले दर्शन दिनु भएपची सुदेव ब्रामन ले उनलाई दन्डबत प्रणामगरी स्तुतिबिंदिगरे भने दुयाजवर्दै गिंतिगर्दै भने। सारे दुखी सुप्रभू किरफागरी उद्दार गरी पाउं। मज़त दुखीलाई पनी किरफागर्णु भएण भने हज़ूर को लोग बंदुत्त प्रती प्रश्णा उठनेशा। लोगले तपाई को कुरा काटनेशन। स्वणा गता बत्सल नाम प्रती प्रश्णा गरनेशन। उनको कुरा सुनेर भगवान भिष्णु ले समझामदे भन्नव। त्योत्त ठेकाई सबाच पहले योता बना कि तिमी कुन किशिमको दुखले पिडेच्छौ। रा मवाटा क्ये चाहां चौ। उने सम्मर रहेचा बने बरदान पाउंने चौ। चिन्था गरनों परदाईन। भगवान का कुरा सुनेरा सुदेवले खुशी हुँते बने। तिसोह बने प्रभु योता संधान पाउंन। एसे का लागी नहीं मैले तपाई को अरदाना गर्येको हूं। संतान में अभयको दुखले आत्मात्य गर्ने सम्मको अवास्तामा पुगेको थियें। तर त्यो बाटोर समावनों भंदा हजुर को शरण मा पर्नों उपयुकत देखेरा यता लागेको हूं। जसारी भायेपनी मलाई संतान चाहिएको चौ। जसारी पनी युटा संतान उने बर्दान दिनो भला वही न भने मेरा निमती आत्मात्य गर्नों को विकल बच्छाईना तपाईं के अगाडे आत्मात्य गर्ने जिवन त्याक गर्ने चु। यती भनेर सुदे ब्रामन चुभलागे। तेस पची भगवान विष्णुले उनको भाग्ये रेखा विचार गर्दाई भने संतान को कुराज छाडेर अरुने कुने चीज माग बच्छ संतान तत्यम्रु बिन्हिदारमा ब्रह्मा जीले नहीं लेखेका छाईना। तेसे ले एस बारे बाल हट नगर अनावस्य हट को परड़ाम राम्रोभ हो दाईना। इसको पची लागदा धेरे ले दुख़ पाएका छन। पहले असुर कुल माता दीती ले कश्य प्रजापती सिता संतान का खातिर इसते ही हट गरी की थी। यह दे भी कश्य प्रजापती ले न समझाय का हुईना। बीदा ताले ने यह संतान प्राप्तिक लागी उपयुक्त माहने का छाईना। बंदाई अने एक किशिम का नितिकत कुला गरे रा समझायूने प्रयास गरे का थी। तर उनले हट त्यागीनन। जसले गर्दा उनले कश्य इले न पाउनू परने दुख पाय के हुई। पहले ता स्वय वर्ष सम्मा गर्वबोकेर बशनू परे। दोसरो कुरा हिरन न्याक्षार हिरने कश्प उजाता खुंखा दानब को जन्मभाय काले संतान प्राप्ति परची पनी उनले शुखपाऊना सकीना। यह ता भाय उटा प्रसंगा। उनके अर्गोपणी प्रसंगा तेथी नी रोचक्षा। उनले तेसे गरी विदी विधान विपरित दैवी नियम लाई उल्नंगन गरने उद्धिसे राखेरा संतान प्राप्ति को चाहाना गरिन कश्य प्रजापती शित अर्गोपटक। कश्य प्रजापते ले यहाँ पने निके सम्जावनी प्रयास गर्नबो तर मानिनन तेसे ले उनी गर्ववती भईन योकुरा दैवी नियम का इमायेती राजा इंद्र ले थापाए रगड़वर गरिती है। फलता आपने संथान आपहेल भार भईर कियो तियसको व्यवश्थापраलागी उन्हें इंद्र को सर्मा जाननकी परेको थियो अ. जश्लाइ मार्णका लागी उनी संथान प्राप्तघावर्न चाहां थियों। जसको शरीरमा संथान प्राप्तिक का गोन सुत्र प्रकिर्तिके गर्मामा छाई ना। जसको शरीरमा संथान प्राप्तिक को क्रोमोजम प्राकिर्तिक प्रवग सालामा इछाई ना। उनियरका निम्ती कृतिम प्रवग सालाली पनी केई गरना सकते ना। कदाची जसलाई संथां प्राप्त को गुop हुठती लोने देगो छःना तेस्ताब मानिसले किरतिम तरीकाले संथां प्राप्त गरने चाहना राकने हो बने पहिलो कुरात तेस्तो काम संभब ने वह लुगुद है न। कदाचे संबभभए पनी तेसरी जन्मे का संथान ले सुखा देदाईना। की ती संथान अलपायुका होंचन की अपांगता को सिकारभईरत जन्मानचन। जसले दुखाबाय केई देदाईना। तेसले आशाच एस्तोभट गर्ने छाईना। भगवान विष्णुको कुरा सुने रा सुदेव ब्राम्मर्न। जसरी जरा काटिये को ठुला ठुला रूखरू डल्चन। तेसे गरी जमीनमा धाडे रा मुर्शा परे। पति सुदेव को त्यस्तो दुर्दासाब पत्ने गौतमी ले देखना सकीना। रा नजी के बशेरा सुक का सुक गर्दे भन्ना लागेन। पति धेव उटन। इन अना बसक चिंदागर्यर कीना आफ़ाइला दुख दिन होन्छा। कीना आफ़ायला सुकावन होन्च। जो भाग्य माई संतान लेखेको च्हाइन बने बधाताले जी सुचनु भईको चा तेही हुने। संतान को शुख लेखे को भवय ता रहमापती भगवान विश्नुले दी हाल ना उन थेवले। उहां धयाल होनुँछा तपाई हमिलाए दुख दिना उहां ले तेसे भनननु भवय को हुई ना पर हामिलाई दुखर नवोस पन्ने उद्दे छेले नहीं तेस्तो कुरागर्णू भयको हो। जब तिने लोग का मालिक भगवान विश्णून्य नहीं आमरो निदारमा संतान सुख लेखे को छाई न भनिशकनू भयको छबने तपाई को जिद्दी को कुने अर्था छाई न रशोक को पने कुने अर्था छाई न। आपने सात्म भयको दुखता छाई थियो न भयको दुखपनी थपिंचा। जब गवतमीले रूदई मुर्चीद पतिको छवमा पाचर यस्तो कुरा गरिन। तव भगवान विष्णू का बहान गडूर ले उनको अवस्ता देखना सके नन रभ विष्णू सित भन्ह लागे। भगवन यो ज्याद ही भयको एस बंदा बढ़िगी सजन तंपतिको दुखत देखना यो आर्था फोकार मौशूर न सके न। मेरे मुखहरेरा भगवायपणी हजूले इने वर लाई संथान ताप्तपनी बरदान दिने पर चा तेस्तो बाटव देखाई दिने पर चा। वहिना बने लोक मा तपाई को अपमान होने चा, लोक ने निर्दई भनने चान, तपाई को दया सागत नाम मा समेत कलंका लागने चा, तपाई ले चाय में क्या हो दैनार, आठाई शिद्धी को मालिक होनुँच, चाहानु भय बने छुट्टी भागेर एका कुरेर भय बने तेस्तो अबस्ता गर्दी न सकनुँच, तेसे ले बिंती चाप्रभू, इने अरगो दुखा पुकारा सुननुच, हजोर कर्तम, अकर्तम, अन्यथा कर्तम सर्भ समर्था उनुच, हजोर ले चाहानु मात्र पर्छा जे पनी सम्भव चा, भूतक्र्द, भूतभृत भाब, भूतात्म, भूतभाब न वन्यता हजोर को नामें शा, तपाई को उपासना गर्दा सुधा मा जाहता गरीब ब्राह्मन ले ऐशोरी शाली बनने अफशर पाये का थि, तपाई के क्रिपाले गर्दा सांदीपनी गुरु ले मरी शाके का छोरा लाही मिर्ती लोग बारता सम संथान प्राप्तभाई को ने बर्दान किना दिन सकना ना। गर्दु को रासने रभगभान विश्णोर वने ये पक्सिराज मही लेही ब्राह्मन दंत्या का हिःदकारी निम्ती तेसो भने कोुँ उयनों तीमीने यहस्तो कोरा गरीराइका छोह भने तीमीने आफेले इनी तो यह रूँ शुखी रधन सकताईना। भग्वान के कुराशने पची गडुर ले पची को पची ने होला भग्वन अएरे इनलाइफ संतान प्रापती हुने परधान दिनेई परशा बन दै, खिन्न भयगा सर्जन दंपतेल संबोधन गरदे लोट संतान प्राप्तमने बर्धान दे। आधरनिये दर्शक्विन एस अध्यागो मठा मठी कथासर इने होन। इविशे बाटा हामी निम्ना नुशारगो संदेश पाउन सक्षां। पहिलो संदेश ता यह होकी असंभव कुरामा जिद्दी गर्ना हो दाइन। अन्याथा दुख पाएंचा। दुख पाएंचा। असुर माता दितिको प्रसंग बाटा हामी यह संदेश पाउन सक्षां। दोस्रों संदेश क्यों हो बने। अविभाब अगले आश्रित को हिता हित बारे ध्यान दिनुपर्षा। आश्रित जिद्दी गर्य भन्दय मां अईथ हुने चीज दिन पनी हो दाइन। रा अईथ हुने कामबा मारगमा जान दिनुपर्णी हो दाइन। अलिकदी कड़ा रुपां प्रस्तुद भायरम पनी उन्हेवला तेस्तो मारगमा जान बाठ रोकनुपर्षा। आधन ये दर्शक्विन इने प्रसंग को साथे आजलाई बिदाजान जो बिदाजेनुष नमस्कार। कर दो